Hello guys, welcome to my channel Kirti Malhotra. और आप सब कैसे हैं? आपकी फैमिली एंड फ्रेंड्स सब अच्छे होंगे एंड आप भी अच्छे होंगे। तो आज का मेकअप लुक होने वाला है। आज मैं जा रही हूँ किसी wedding पर, उनका रिसेप्शन है, तो मैं मेकअप कर रही हूँ एंड मैंने अपना अच्छे से फेस वॉश कर लिया है, मॉइस्चराइज़ कर लिया अपनी स्किन को, टोनर लगा लिया है, सीरम लगा लिया है एंड एलोवेरा जेल भी मैंने अच्छे से अपनी स्किन को प्लम्प अच्छे से ग्लोइंग कर लिया है एंड मॉइस्चराइज़र भी मैंने बहुत अच्छे से लगा लिया है, सनस्क्रीन भी लगाई है, सब कुछ लगाया है। एंड देन अब मैं स्टार्ट करूँगी अपना प्राइमर से। तो सबसे पहले मैं अपना लगाऊँगी फेस पे प्राइमर, ठीक है। तो ये मेरा मैक का प्राइमर है एंड मैं इसे लगाऊँगी अपने फेस पे अच्छे से। एंड लगाने के बाद मैं इसको अच्छे से अपने फेस पे एब्जॉर्व करूँगी, क्योंकि आ, हमारे ओपन पोर्ट्स ना ये बंद कर देता है, हमारी स्किन के जो पोर्ट्स होते हैं वो बंद कर देता है एंड हमारी स्किन पे फाउंडेशन कोई हार्म नहीं करता, मतलब तो ये बहुत ज़्यादा कंपलसरी होता है हमारा गाइस ये लगाना, ठीक है, प्राइमर। तो इसे लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एंड स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो प्लीज़ आप पहले स्किन को फेस वॉश करके मॉइस्चराइज़ करके फिर प्राइमर लगाइएगा एंड लिप्स पे लिप बाम ज़रूर लगाइएगा, ठीक है। मैंने अपना लिप बाम पहले लगा चुकी हूँ तो लिप बाम भी लगाना चाहिए। एंड देन फिर मैं अपना आपको थोड़ा सा वो दिखा रही हूँ कि ये थोड़ा सा ना एब्जॉर्ब हो जाए स्किन में। फिर देन मैं अब यूज़ करूँगी अपना, पता नहीं मैं ना सॉन्ग सुन रही थी तो इसलिए रिकॉर्डिंग नहीं हो पाई। तो देन मैं इसके बाद ना करेक्टर नहीं लगा रही हूँ, मैं करेक्टर से पहले बेस लगा रही हूँ अपना, क्योंकि ये मेरा ना बेस थोड़ा सा ना डार्क शेड का है, तो ये मुझे बहुत अच्छा ना आ, मेरी आ, मेरे डार्क सर्कल्स, मेरे डार्क स्पॉट्स पूरे हाइड कर देता है। क्योंकि आप अगर आपके पास करेक्टर ना हो तो आप अपने डार्क कोई बेस लगा सकते हैं या डार्क फाउंडेशन एनीथिंग एज भी कुछ भी लगा सकते हैं। अगर आपके पास करेक्टर भी है तो आप करेक्टर भी लगा सकते हैं। तो ये मेरा थोड़ा सा मतलब लाइट, ऐसा नहीं है कि बहुत डार्क है, बट मैं बेस लगा लेती हूँ तो उससे बहुत ज़्यादा ग्लोइंग मेकअप होता है मेरा, काफ़ी मुझे ऐसा लगता है ग्लोइंग सा होता है। तो आज मैं बेस लगा रही हूँ, वैसे भी मैं ज़्यादातर बेस यूज़ करती हूँ, करेक्टर कम यूज़ करती हूँ। एंड इसको बहुत अच्छे से ब्लेंड करेंगे। ब्लेंड करना गाइस बहुत ज़्यादा कंपलसरी है, ये नहीं कि बस आप ऐसे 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 मल लो, नहीं, ब्लेंडिंग करनी है आपको बहुत अच्छे से। देखिए कितना अच्छा ग्लो आया है ब्लेंडिंग के बाद, शाइन आ गई है फेस पे, सारे डार्क स्पॉट्स पूरे क्लीन हो गए मेरे। एंड देन अब मैं यूज़ कर रही हूँ अपना फाउंडेशन। फाउंडेशन मैं यूज़ करूँगी अपना पूरे नेक पे भी यूज़ करना है गाइस, क्योंकि हमारी गर्दन और हमारा शक्ल अलग अलग ना लगे, इसलिए अपनी गर्दन को भी अच्छे से कवर करना है। एंड then मैं इसमें से थोड़ा सा ना हाईलाइटर यूज़ कर रही हूँ कि मेरी स्किन थोड़ी सी ग्लोइंग लगे, शाइन वाली लगे, ग्लोइंग सी जो हो जाती है स्किन, तो इसलिए मैं इसमें नहीं फाउंडेशन में ही अपना हाइलाइटर मिक्स कर रही हूँ। देन इसको मिक्स करने के बाद मैं देन लगाऊंगी। तो अभी मैं अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ क्योंकि ना उसमें हाइलाइटर का पंप शायद ख़राब हो गया है, तो उसमें हाइलाइटर अच्छे से आता नहीं है। तो अब देन मैं देखिए गाइस लगा रही हूँ अपने डार्क सर्कल्स पे एंड स्किन पर, चीक्स पर अपने अच्छे से लगा लें एंड देन लिप्स के ऊपर नीचे दाएं बाएं लेफ़्ट राइट ऊपर नीचे सब जगह अच्छे से अब लगा लें। मैंने बहुत अच्छे से लगा लिया एंड इसको अच्छे से, अब पता है इस गाने चल रहे हैं तो मैं टीवी बंद नहीं कर पा रही थी क्योंकि गाने चल रहे थे एंड फिर शायद हाँ तो पापा की भी आवाज़ थी, पापा मेरे साथ ही थे, तो फिर इसलिए मैंने ना बंद नहीं किया एंड मैं अब रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। इस इसको अच्छे से ब्लेंड करें, ब्लेंड करना है गाइस, ठीक है। मैं भी देखिए अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ दबा दबा के एंड फाउंडेशन को थोड़ा सा ईयर्स पे अच्छे से ऊपर नीचे अच्छे से एकदम ब्लेंड करना है, बहुत ऊपर नीचे अच्छे से ब्लेंड कर लें। देखिए फोरहेड पे भी मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ क्योंकि ये ब्लेंड करना ना, अब देखिए मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया, जो एक्स्ट्रा बचा है वो अपनी मैं नेक पे लगा रही हूँ क्योंकि नेक भी ना कवर करनी है, क्योंकि श-, मतलब ऊपर की शक्ल एकदम ग्लोइंग एंड शाइन लगे एंड नेक काला काला लगे, तो इसलिए हमें नेक को भी पूरा कवर करना है। मैंने हे ठीक है, तो अच्छे से मैंने अपने ईयर्स को भी कर लिया है। देन अब मैं यूज़ करूँगी अपना, मैं शक्ल को देख रही हूँ कि मैं कैसी लग रही हूँ। <laughs> तो होता है ना लड़कियों की थोड़ी आदत होती है। तो पी-, प्लीज़ गाइस हाँ बैकग्राउंड को थोड़ा अवॉइड करिएगा क्योंकि मैं कहीं भी बैठ के वीडियो बना लेती हूँ। अभी मेरा अपना स्टूडियो नहीं है एंड, uh, मेरी कोई ऐसी पर्सनल जगह नहीं है कि मैं जहाँ वहाँ बैठ के बना सकूँ, तो यही रूम है, ज़्यादातर मैं इस री रूम में बनाती हूँ अपना मेकअप करती हूँ। तो अब मैं ब्लशर लगा रही हूँ उसमें क्योंकि ना मेरा थोड़ा सा ना क्रीमी ब्लशर है, क्रीम वाला, ये मैंने अभी न्यू ख़रीदा है swissbeauty का। इसका टेक्सचर, इसका ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है ये, और टेक्सचर भी बहुत ज़्यादा प्यारा है, मैं क्या ही बताऊँ उसको। एंड ये बहुत अच्छा पिंकिश कलर दे जाएगा। देखिए अभी मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ अपने ब्रश से ही।
ब्लेंड करना है आपको, ना कि रगड़ना है। तो अच्छे से मैं ब्लेंड कर रही हूँ, देखिए आपको दिख रहा होगा ये ब्लेंड अच्छे से हो गया है। एंड थोड़ा सा ना पिंकिश टोन का ये दे गया है, रेडिश पिंकिश टोन आ गया है मेरा। एंड देखिए मैं गाइस अच्छे से इसको ब्लेंड कर लूँगी, क्योंकि ना ज़्यादा रेड रेड ना लगे, ओवर भी ना लगे और कम भी ना लगे, नॉर्मल लगे कि आपकी स्किन पे हाँ पता चले कि ये रेडनेस है, बट ये नहीं कि लाल लाल टमाटर की तरह आप लाल लाल कर लें तो बुरा लगे, ऐसे नहीं, अच्छे से ब्लेंड करना है। ब्लेंडिंग हाँ ब्यूटी ब्लेंडर से काफ़ी अच्छा होता है। अब मैं अपने फेस को अच्छे से ना डार्क मतलब इसको डार्क सर्कल्स के ऊपर नीचे ना कॉम्पैक्ट पाउडर लगाऊंगी, loose powder sorry loose powder लगाऊंगी, उससे अच्छे से ना आ, मतलब आ, मेरा ना स्क्रैचेस नहीं आएंगे फाउंडेशन में, अच्छे से ना ये ओ एम जी मैं थक गई। हाँ अच्छे से ना फाउंडेशन लगा लें। एंड फिर देन मैं ये वो यूज़ करूँगी अपना आई मेकअप स्टार्ट करूँगी। तो इसके ऊपर ना मेकअप गिरेगा भी, अगर मेरा eye shadow palette eye shadows थोड़े से गिरते भी हैं तो वो ये पाउडर से हो जाएगा। तो देखिए ये मैंने लगा लिया है अच्छे से और मैं इसको अच्छे से वो कर रही हूँ। देखिए आपको, आप अच्छे से ब्रश से करने चाहें ब्रश से या फिर कॉम्पैक्ट होता है उससे कर सकते हैं, आपके वो ऊपर है, इससे सेट हो जाएगा मेरा फाउंडेशन, कीकी नहीं लगेगा। स्क्रैचेस आ जाते हैं अलग से, मतलब कीकी सा हो जाता है, फट जाता है फाउंडेशन, स्क्रैचेस आ जाते हैं, वो नहीं होगा, ठीक है। तो इससे ना क्री मतलब क्रीज नहीं आएगी, लाइंस नहीं आएंगी, अच्छे से ये हो जाएगा। अब मैं अपना काजल लगा रही हूँ, ठीक है। तो अच्छे से मैं काजल लगा लूँगी, टूट गया है पता नहीं क्या हो गया है, तो मैं अच्छे से काजल लगा रही हूँ। इसमें ऊपर नीचे दोनों में लग जाएगा, बट मैं ऊपर से भी अलग लगाऊंगी क्योंकि आंखें ना बड़ी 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 सी लगती हैं। अब मैं इधर लगाऊंगी काजल, मैं लगा रही हूँ अपना आ, इसका maybelline का कोरोसल, बहुत अच्छा काजल काजल है ये। एंड थोड़ा सा ना मैं ना इसको नीचे से नीचे से थोड़ा सा ना स्मोकी टाइप कर दूंगी, थोड़ा सा ना ब्लेंड कर दूंगी ब्रश से। एंड देखिए अब मैं गाइस ऊपर लगा रही हूँ, थोड़ा सा ऊपर लगाऊंगी, थोड़ा सा ऊपर लगने के बाद ना बहुत अच्छा शेड आता, आईज़ बड़ी बड़ी लगती हैं। तो देखिए ये मैंने लगा लिया है।
अब मेरा लग गया आ, काजल भी मेरा अच्छे से लग गया है। देन अब मैं लगाऊंगी अपना आई मेकअप करने की सोच रही थी बट मैंने सोचा कि कर लेती हूँ, पहले मैं कर नहीं रही थी, फिर मैंने कहा छोटा सा मोटा सा कर ही लेती हूँ। तो मैंने बहुत लाइटर शेड लगाया है, एकदम बहुत लाइटर। क्रीज को अच्छे से मैंने कर लिया है। और सबसे पहले होता है ब्लेंडिंग। ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से करें। आ, अगर आप अच्छे से ब्लेंडिंग करेंगे तो आपका बहुत अच्छा शेड आता है निखर के। एंड उससे पहले ना आप अपने ना आईज़ के ऊपर ना या आप कोई भी फाउंडेशन लग फाउंडेशन से पहले आप कोई भी बेस लगाएं, बेस से या कंसीलर लगा लें, बहुत अच्छा शेड आता है। एंड मैं अब यूज़ करूँगी इसमें थोड़ा सा हाइलाइटर, क्योंकि मुझे ज़्यादा ओवर नहीं करना था अपनी आईज़ को। तो मैंने देखिए हाइलाइटर कर लिया है, हल्का सा शाइन आ जाएगी ये मेरी, बहुत ज़्यादा शाइन नहीं लानी, थोड़ी सी ही लाऊंगी बस, इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा ही लगा रही हूँ। तो मैंने अच्छे से अब मैं ब्लू लाइनर लगाऊंगी क्योंकि मुझे ब्लू लाइनर बहुत ज़्यादा पसंद भी है, तो मैंने लाइनर लगा लिया है। देन उसके बाद मैं लिपस्टिक लगा रही हूँ क्योंकि ना थोड़ा सा ना क्या कुछ हो गया था कैमरा में, पता नहीं कुछ हो गया था, तो फिर वीडियो ना शायद बन नहीं पाई, मुझे लगा बन रही है बट नहीं बन पाई। देन उसके बाद पर्पल, थोड़ा सा ना पर्पल कलर का लिपस्टिक लगाया है, ठीक है, बहुत प्यारा शेड है ये। और ये है माई माई ग्लैम का, बहुत प्यारा शेड है माई ग्लैम का लिपस्टिक का, तो ये मैंने लगा लिया है अपना, ठीक है। तो ये सब मैंने लगा लिया है। थोड़ा सा ना साइड से बाल की प्रॉब्लम है यार कुछ, गाइज आप बताइएगा, कुछ तो ऐसा तरीका होगा जिससे मेरे बाल लंबे हो जाएं, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा। एंड थोड़ा सा ना हल्का सा मैंने टोन दे दिया, आ, मस्कारा रह गया था तो मैंने मस्कारा भी लगा लिया है, क्योंकि ना लास्ट में इसलिए मस्कारा लगाया कि मेरा लाइनर ना पे फिर ख़राब ना हो जाए, इसलिए मैंने लास्ट में, सबसे लास्ट में मैंने अपना लाइनर लगाया। और ये लाइनर काफ़ी अच्छी कवरेज है यार इसकी, बहुत ज़्यादा अच्छी कवरेज का है ये। एंड इसका वॉल्यूम, ये मेरी वॉल्यूम बहुत अच्छा है इसका, बहुत ज़्यादा बहुत अच्छा वॉल्यूम दे देता है ये मेरी आई लैशेज़ को, बहुत अच्छा। मुझे आई लैशेज़ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। एक तो मेरी आई लैशेज़ काफ़ी बड़ी भी हैं और ऊपर देखो चप करके लग गया, वो मुझसे मिस्टेक हो जाती है कभी कभार, मैं आंखें फट से खोल लेती हूँ, ये बड़ी बड़ी आंखें वाली लड़की हूँ मैं। एंड लास्ट में करी है मैंने अपनी आईब्रोज़, क्योंकि मैंने आईब्रोज़ ना बनवाई नहीं हुई बिल्कुल भी। मैंने सोचा कि शादी <laughs> ये मैं आपको बाद में बताऊंगी, ठीक है? तो मैंने सोचा कि बाद में ही बनवाऊंगी आईब्रोज़ लास्ट में। तो फिर मैंने सोचा कि आईब्रोज़ को ना हम ऐसे ही सेट कर लेते हैं थोड़ा थोड़ा। तो मैंने इसी आईब्रो पेंसिल से अपने अपनी आईब्रोज़ पूरी अच्छे से सेट कर ली आईब्रो पेंसिल से। तो मैंने अच्छे से ना अपनी आईब्रोज़ को सेट कर लिया। आप भी गाइस अच्छे से सेट करिएगा, बहुत अच्छी ना आईब्रोज़ अच्छी लगती हैं फिर। फिर देन अब मैंने आईब्रोज़ सेट करने के बाद यहाँ से मैं थोड़ी सी गंजी लग रही हूँ तो प्लीज़ मुझे बताइएगा कुछ तो। ठीक है, अब मैं सोच रही हूँ कि क्या करूँ, अब पता नहीं मैं क्या करूँगी, मुझे खुद नहीं याद कि मैं क्या करने वाली हूँ। शायद मैं इयररिंग्स पहनूंगी अब, ऑलमोस्ट मैं रेडी हो चुकी हूँ। तो यार ये ही ना बहुत जल जल्दी से मेकअप हो जाता है फटाफट एंड मेरा ज़्यादा बड़ी लंबी वीडियो नहीं बनी इस बारी। मेरे बालों में थोड़ी सी प्रॉब्लम है तो प्लीज़ गाइस मुझे आप आ, आ, कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर। तो गाइस मैं इयररिंग्स पहन रही हूँ, ये मैंने नए ही इयररिंग्स मंगाए हैं, शायद मैंने मिंत्रा से मंगाए हैं, मुझे याद भी नहीं रहता, यहाँ बॉक्स खो गया था तो मिंत्रा से ही मंगाए हैं, मिंत्रा या nykaa, उधर से ही दो जगह से मंगाए हैं मैंने, और कहीं से नहीं। तो ये ना हो गया ऑलमोस्ट। मेरे पिताजी पीछे खड़े हैं, मैं परफ्यूम लगा रही हूँ, उन्होंने बोला जल्दी जल्दी चलो अब तैयार हो गई तो मैंने कहा बस हो गई मैं रेडी। एंड मैंने ये एक नेक पीस पहन लिया था अपना एंड मैंने पोनी ही बनाई थी हेयर स्टाइल में। और जो मुझे ये थोड़े उठे उठे बाल लग रहे हैं तो मैंने इसमें ना इसको सेट कर लिया है कि ना ये बुरे ना लगे, इसलिए इससे मैंने कॉम कर ली कि इससे ना अच्छे से ना बैठ जाएंगे। ये मैंने आपको एक वो बता दिया हैक, ठीक है। तो मिलते हैं, bye bye, take care, love you all and please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाय।